श्रहान टेग टीवी पाकिस्ताइब पीछा ने छोड़ूगा जब तक कौम का पैसा ने ये वापस करेंगे एमनमणजूर टेग टीवी पाकिस्ताइब अपने हाँ पेराए मैं आपको सस्पेट करताँ परुख सिद्धि की टेड टीवी पाकिस्ताइब पाकिस्ताइब फारुकी टैक टीवी पाकिस्तान पाकिस्ताइब फारुकी टैक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो के साथ मैं हूँ लुकसार शेहजाद सबसे पहले शामिल करते हैं नियूस हैट लाइन्स पाकिस्तानी सियास्थ में बड़ी तब्दीली शेहबाश शरीफ पाकिस्तान के नए वजीर आसम बन गए स्पीकर आयास सादिक ने नतीजे का ऐलान किया इम्राइब खान के बाश शेहबाश शरीफ पाकिस्तान के 23 वे वजीर आसम होंगे नए हकुमत में किस जमाद को कौन सी वजारत मिलेगी मौामला तैपाना शुरू वजारत दाखला इतलात रेलवे ओवर्सीज खजाना दिफासा में दीगर वजारते नून लीग के पास होंगी आरिफलवी कस अदारफ से मस्ताफी ना होने का फяसला पाकिस्तान अरिक अन्साफ के तमामरकान कोमी समली का मस्ताफी होने का फैसला इमरान खानने कहा कि मैं उन चोरों के साथ इसमली में नहीं बैठोंगा عمران خان کے خلاف غداری کی کاروائے کی درخواست خارش وکیل پر ایک لاکھ روپے جنمانہ آئید عمران خان اور سابق وزراء کے نام ای سی ال میں ڈالنے کی درخواست بھی مسترد شیخ رشید کی عصے قبل بڑے موزے کی پیش کوئی کہا جس پر پردے جنم لگنی تھی وہ وزیر آزم بن گیا ہے امپورٹڈ حکومت کو ختم نہ کیا تو میرا نام شہباز شریف رکھ دینا عزت دینے والا اللہ ہے عمران خان کا عوامی حتجاج پر رہتے عمل عمران خان کی ذریعہ صدارت پی ٹی آئی پارلیمانی پارٹی اچلاس ہوا جس میں شرکہ نے عمران خان پر بھرپور اعتماد کا اصحاب کیا Laundry is no longer a hassle Just toss an eco-fresh detergent strip into the washer for a convenient eco-friendly yet powerful wash hypoallergenic, safe for sensitive skin Say no to bulky plastic jugs and bottles No more measuring and spilling Just one strip for a load Simple and squeaky clean Plastic-free, biodegradable packaging Organic, paraben, phosphate, dioxane and cruelty-free Order now at www.ecofreshcanada.ca Or at Amazon To 9236 You are in good hands with Allstate Canada Canada In Canada You have a very necessary And a real estate agent You have a very necessary And if you are a real estate agent Then home life dream reality Competitive package And the President and Broker of Record शकील आलम को 416-727-1624 पर जरूर राप्ता कीजिए अपोजिशन के मुश्टर का नामजद उमीदवार शहवाज शरीफ बिला मुकाबला राखीन कौम इसमली के 114 वोट लेने के बाद पाकिस्तान के 23 वजीर आजम मुन्तखिब कर लिये गए मजीद चानते हैं इस रिपोर्ट में अपोजिशन के नामजद उमीदवार शहवाज शरीफ बिला मुकाबला पाकिस्तान के 23 वे वजीर आजम मुन्तखिब हो गए जबके तहरीक इंसाफ के अरकान इंतखावी अमल का बाइकाट करते हुए एवान से बाहर चले गए कामी असेमली का आहमतरीन इजलास काई मकामी स्पीकर कासिम सूरी की जेरे सदारत शुरू हुआ उपोजिशन के नामजद उमीदवार शहवाज शरीफ समय उपोजिशन के तमाम अरकान इसेमली एवान में मौजूद हैं पीटी आई के मौनहरिफ अरकान एवान में मौजूद नहीं ताहम पीटी आई के अरकान और नामजद उमीदवार शह महमुत खरेशी ने इजलास में शर्कत की पीटी आई अरकीन के एवान में आते ही शोर शराबा शुरू हो गया مسلم लीग नौन की खवादीन नावास शरीफ की तसवीर ऐवान में लहरादी जिस्पर पीटी आई अरकान ने गली गली में शोर है नावास शरीफ चोर है के नारे लगाई जिस पर मुस्लिम लीगी अरकान ने वजीर आजम शहवास शरीफ के जवाबी नारी लगाए कौमी असेमली में बतार वजीर आजम अपने पहले खताब में उन्होंने कहा कि अल्लह का जितना शुकर अदा करें कम है आज पुरी कोम के लिए अधिम दिन है तमाम साथियों की दौाओं से अल्लह ताल्ह ने पाकिस्तान को बचा लिया पाकिस्तान की तारीफ में पहली बार किसी वजीर आजम के खिलाह तैरीके अदम ऐदम इतमाद कामियाँ हुई आज पाकिस्तान में रुपिया डालर के मकाबले में आठ रुपए उपर गया और 182 रुपए पर आ गया शेहबाद शरीफ ने कहा कि कई दिनों से ड्रामा चल रहा है कि हकुमत गिराने के लिए गैर मलकी खत आया ना मैंने खत देखा ना किसी ने दिखाया जानना चाहते हैं ये हकीकत है या जूर ये सब पारलिमान के सामने आना चाहिए जिसके लिए पारलिमेंट की सलामती कमेटी का इजलास बुलाया जाए जिसमें इन कैमरा ब्रिफिंग दी जाए अमा मुसल्ला अफवाच के सरबराहां डी जी आईएस आई मौजूद हो और उन्हें ब्रिफिंग दी जाए ताके पूरी खकाम को खत की हकीकत पता चले उन्होंने कहा कि खत में अगर रती भर्भी बैरूनी साज़िश साबित हुई तो मैं वजारत अज्मा के अहदे से मुस्ताफी होकर घर चला जाऊंगा अपोजिशन जमातों में नई हकुमत साजी के फॉर्मूले पर मुशावरत जारी है किसको नई हकुमत में क्या मिलेगा मौामलात खुश असलूबी से तेपाना शुरू हो गए मजीद चानते हैं इस डिपोर्ट में मौमलात तैह होने के बाद पहले मरहले में इतिहादियों को ज्यादा से ज्यादा काबिना में अकुमोडेट किया जाएगा और दूसरे मरहले में दीगर वजारते पीपलस पार्टी और नून लीग के अरकान को दी जाएंगी पीपलस पार्टी को कौमी एसेम्डी में इस्पीकरशिप का अहदा वजारते खारजा और दीगर अहम वजारते मिलेंगी ताहम चेर्में पीपलस पार्टी बिलावल भुटो जर्दारी ने नई हकूमत में कोई अहदा ना लेने का फैसला किया है पार्टी जराय का कहना है कि उपोजिशन इतिहात मौजूदा सदर के मावाखसे का भी फैसला किया गया है मावाखसे के बाद साबिक सदर आसिफ अली जर्दारी या मौलाना फजर्रह्मान सदर के उमीदबार होंगे वजारते खारजा का कलंदान भी पीपस पार्टी को मिलने का खवी इमकान है MQM को सिनकी गवरनर शिप के साथ दो से तीन वजारते मिलने का इमकान बलोचिस्तान आवामी पार्टी को दो वजारतें जबके मुस्मिम लीग और टारिक बशिर टीमा को भी आहम वजारत मिलने का इमकान है जराई के मताबिक जे यू आई को दो से तीन वजारते अखतर मेंगल को दो, जबके शहज़न बुक्टी, एनपी और अस्लम भुतानी को भी एक एक वजारत से नावाज़े जाने का इमकान है, जबके मुस्म लीग नून को सबसे जादा वजारते मिलने का इमकान है, पार्ट अपने मनस्फ से असखुद मस्ताफी होने पर होड़ कर सकते हैं। मजीर चानते हैं अस रिपोर्ट में। इंप्राइन साफ के तमामर कामी असेमली ने मस्ताफी होने का फैसला कर लिया। इमरान खान के जम्ठान के साथ असेमली में नहीं बैठूँगा। तफसिलात के मताबिक इमरान खान की जेरे सधारत PTA की परलीमानी पार्टी का इचलास रॉा। फ्रंट लाइन में इमरान खान के साथ, शामेमूद खुरेशी, असद कैसर, असद उमर और परवेश हटक मौजूद थे इजलास के PTIM इमरान ने इमरान खान पर भरपूर एतमाद का इज़ार करते हुए पार्टी गयादत के साथ खड़े रहने की यकीन दिहानी करा दी पीटी आई अर्कान सम्यों से मुस्टाफी होने पर तक्सीम हो गए, पीटी आई के एक्सरीयती अर्कान का सम्यों से मुस्टाफी ना होने का मशवरा देते हुए कहना है, इस्तीफे देने के बजाए पार्लीमेंट में जमہورी लड़ाई लड़ी जाए, जराय ने बताय के पार्टी ने एस्सेम्लियों से मुस्टाफी होने का इख्यार इमरान खान को दे दिया और कहा कि इमरान खान जब हुकम करेंगे इस्तीफे जमा करा देंगे इसलाम अबाद हाई कोट ने इमरान खान यूएस सिफारतकार कासिम सूरी समे दीगर रहनुमाओं के खिलाफ गदारी की कारवाई के दर्फास काबल समात करार दे कर मुस्तरित करती इस अवाले से मज़ीद चौनते हैं इसलाम अबाद हाई कोट में साबिक वजीर आजम इमरान खान यूएस सिफारतकार फवाद चौदरी शाम महमुद करेशी और कासिम सूरी के खिलाफ गदारी की कारवाई के लिए दर्फास पर समात हुई समात इसलाम अबाद हाई कोट के चीफ जस्टिस अथर मनुला ने की दर्फास गुजार वकील का कहना था कि मुतनाज़ा ख़त आलमी अदालत इंसाफ में चालेंज करने की जरूरत थी लेकिन इमरान खान ऐसा करने में नाकाम रहे और आई ने पाकिस्तान के आर्टिकल दो पाकिस्तान के इमेज को नुकसान पहुचाया वकील ने इस्तिदा की कि साबिक वजीर आज़म इमरान खान यूएस सिफारतकार फवाद चादरी शामहमुद कुरेशी और कासिम सूरी के खिलाफ संगीन घदारी एक्ट के तहत मقدमा चलाया जाए एकबाल हैदर ने दलायल हुए कहा कि साबिक वजीर आज़म ने एक जलसे के दौरान एक खत अवाम को दिखाया यूएस सिफारत खाने ने मुतनाज़े खत को जाली करार दिया है जिस पर चीफ जिस्टिस का कहना था कि रियासत को अपना काम करने दे सियासी मसाइल को अदालत क्यों लाए हो आपने हाई कोट ने दरखवास ना काबले समात करार दे कर खारिच कर दी अदालत ने वकील दरखवास को जार को एक लाख रुपए जर्माना भी किया शेख रशीद ने कहा कि अमरान खान को हताने के लिए सब एक हो गए हैं, एक अमरान खान के खिलाफ सारे खटे हो गए हैं, मैं सारी कौम को अमरान खान के पीछे खड़ा कर दूँगा, मजीद चानते हैं इस रिपोर्ट में साबक वजीर दाखला और आवामी मुस्निम लीग के सरबराश शेख रशीद ने ईच से कबल बड़े मौज़े की पेशकोई कर दी है, गुजिशता रोज रावल पिंडी में लाल हवेली पर जलसे से, खिताब में शेख रशीद ने इमरान खान के साथ खड़े होने वाले लो कि 29 अपरेल से कबल बड़ा मौज़ा होगा, शेख रशीद का कहना था कि इस मुल्क को आगे लेकर जाना है तो इंतखाबात कराने होंगे, मैं देखता हूं कि ये हकूमत कैसे चलती है, अगर इन से हकूमत चल गई तो मेरा नाम शेहबास शरीफ रख देना, शेख रशीद पार्टी अरकान ने कहा कि इस्तिफों से मुतालिक अमरान खान जो फैसला करेंगे कबूल होगा, मज़ीद तफसिला आप चानते हैं इस रिपोर्ट में चेर्मिन तहरीके इनसाफ عمران खभी आइस पर रदे अमल में कहा है चे इस्जत देनेवाला आल्ला है इरान खान पार्लिमेंट हाउस पहुँचे तो उसे उस्जाफिे भकी श्गान कहा कि करा आई عمران خان نے جواب دیا کہ عزت دینے والا اللہ ہے इजलास के शुरका ने अमरान خان पर भरपूर एतमाद का इजार करते हुए पार्टी गयादत के साथ खड़े रहने की यकीन नहानी कराई पार्टी अरकान ने कहा कि इस टीफों से मुतालिक عمران خان जो फैसला करेंगे खबूल होगा पार्टी अरकान ने कहा कि जो भी वजीर आजम हकूमत से बहार निकलता है तो उस पर कर्रप्शन के इल्जामाद लगते हैं अलहमदलिल्ला इमरान خان पर कोई कर्रप्शन के इल्जामाद नहीं हैं हम आपके साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे गुजिशता रोज वजीर आजम के अहदे से हटाने पर पी टी आई चेर्मिन की कॉल पर पाकिस्तान तरीके इंसाफ के कारकुनान और हामियों ने मुल्क गीर एहतिजाज किया जिसमें मुजारी ने उपोजीशन और अमरीका के ख़लाफ शदीद नारे बाजी की जबके अपने कायद से यट जहती का इजहार किया मजीद खबरे भी बुलिटन का हिस्सा होंगी मागरेस प्रेक के बाथ अपने हाथ मेरा है मैं आपको सस्पेट करता तेक टीवी पाकिस्तान अफटशामराना टीवी पाकिस्तान अफ़ियर आदम मुझा जिया गया लेके आएंगे टारीकि अदम है तुमारीम साहबा कहती है मेरे पास टेपे हैं मुझे लगता है अप देनी तोर पे बिल्कुल मफ्रूच हो चुके हैं पे रुसकारी में अजाफा होगा अमजद बलूच टेक टीवी पाकिस्तान कौकप फारुकी टेक टीवी पाकिस्तान